अस्सलाम वालेकुम friends, Dairy News And Information channel पर तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। इस चैनल पर जितनी भी वीडियोज़ हैं उसमें जो हम अपने फार्म पर आम रूटीन में प्रैक्टिकल करते हैं और जो हमने तजर्बा हासिल किया है उसके मुतल्लिक दोस्तों को भी बताते हैं ताकि हमारे जो वीडियो देखने वाले हज़रात हैं उनका भी फ़ायदा हो सके और जो नुकसान हमें हुआ है आप लोग उस नुकसान से भी बच सकें। तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले गुजारिश है कि जो हमारे चैनल पर नए आए हैं चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मीठे सोडे के मुतल्लिक कि इंग्लिश में इसे baking powder कहते हैं कि हम अपने जानवरों को meetha soda देना चाहिए या नहीं देना चाहिए और कितनी मकदार में देना चाहिए और क्या meetha soda देने का फ़ायदा है या नुकसान, तो उसके मुतल्लिक हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि जानवर के अंदर रूमन के अंदर पीएच लेवल होता है जो वाईबादी की वजह से, सब्ज़ चारा ज़्यादा डालने की वजह से कभी कभार कम हो जाता है, जिसकी वजह से जानवर खाना पीना छोड़ देता है, कम कर देता है और जानवर का दूध भी कम हो जाता है और बाज़ दफ़ा दूध की फ़ैट कम हो जाती है, एल आर कम हो जाती है, जिसकी वजह से दूध पतला हो जाता है। तो रूमन की जो पीएच है वो 5.6 के अंदर होनी चाहिए। जब हम इनको रूटीन में meetha soda नहीं देते और इनका रूमन की तेज़ाबियत बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उसकी पीएच कम हो जाती है, पाँच से नीचे आ जाती है। इस वजह से जानवर खुराक का इंटेक कम हो जाता है, खुराक कम खाता है और फिर दूध की पैदावार भी भरपूर तरीके से नहीं होती। तो हम अपने फार्म पर रूटीन में meetha soda डालते हैं। तो meetha soda डालने का जो बेस्ट तरीका है वो है वंडे के अंदर हम मिक्स कर लें, वो सबसे बेहतर है। या जिस टाइम हम चारा डालते हैं उस टाइम चारे के ऊपर डाल दें, लेकिन जब वंडे के अंदर मिक्स करेंगे तो फिर वो, वो ज़ाया होने का अंदेशा नहीं होता, वो जानवर आसानी से खा लेता है और कोई इतनी ज़्यादा उसकी स्मेल नहीं होती। meetha soda डालने का फ़ायदा ये है कि इससे जानवर की पीएच नॉर्मल रहती है, उसका निज़ाम निज़ाम बिल्कुल ठीक रहता है, हाज़मा ठीक रहता है और जिसकी वजह से अगर हाज़मा ठीक होगा, वाईबादी के मसाइल ना होंगे तो थनों में खून वगैरह आना, थन का फूल जाना या वाईबादी की वजह से साड़ू हो जाना, ऐसे मसाइल हमें नहीं देखने में आते और जानवर अपनी पूरी प्रोडक्शन करता है, निज़ाम निज़ाम बिल्कुल ठीक रहता है, जिसकी वजह से वो जल्दी गबन भी हो जाता है और अपने आप को बेहतर महसूस करता है, स्ट्रेस में नहीं आता। और meetha soda देने से जानवर की फ़ैट का लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि जब हाज़मा ठीक होगा तो तमाम खुराक जो भी हम डालते हैं वो प्रॉपर तरीके से लगेगी। और अगर हाज़मा हमारे जानवर का ठीक नहीं है तो ख़ुराक भी अच्छे तरीके से नहीं लगती। तो जो गाभन जानवर हैं, हम उनको भी meetha soda डालते हैं और जो बच्चे हैं, उनको भी डालते हैं। मकदार का बस थोड़ा डिफरेंस होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि meetha soda जो है, आम रूटीन में एक तो डेली आप इस्तेमाल करें और दूसरे नंबर पर अगर आप वंडा बनाते हैं, घर पर वंडा तैयार करते हैं तो सौ किलो वंडा बनाने में हम तकरीबन डेढ़ से दो किलो meetha soda इस्तेमाल करते हैं। बाकी हर एक की अपनी अपनी सोच है, लेकिन मेरे हिसाब से दो परसेंट meetha soda उसमें डालना ज़रूरी है, क्योंकि उससे जानवर का र्यूमन मैदा बिल्कुल ठीक काम करेगा, तजाबियत नहीं होगी, जिसकी वजह से जानवर चारा भी ज़्यादा खाएगा और प्रोडक्शन भी उसकी कम नहीं होगी। और आम रूटीन में अगर हम बाज़ार का वंडा इस्तेमाल करते हैं या खल वगैरह डालते हैं तो उसमें हम अपने जानवरों को तकरीबन तीस से पचास ग्राम डेली की बुनियाद पर फ़ी जानवर को डालते हैं और ये डालना भी चाहिए। जब हम इनको वंडा डालेंगे, उसके अंदर हम पचास ग्राम मिक्स कर देंगे। जो जानवर दूध दे रहे हैं, बड़े जानवर जैसे कि आपको नज़र आ रहे हैं, पचास ग्राम वंडा हम इनको रोज़ाना की बुनियाद पर दे रहे हैं, तीस ग्राम, पचास ग्राम। और जो हमारे छोटे जानवर हैं, कटड़े हैं, बछड़े हैं, उनको हम meetha soda जो है तकरीबन पंद्रह से बीस ग्राम दे देते हैं डेली की बुनियाद पर। यानी कि जब चोकर वगैरह डालते हैं या थोड़ा सा वंडा उनको डाल दिया, साथ में meetha soda डाल दिया, ये भी उनके लिए भी बहुत बेहतर है, जिससे कोई किसी किस्म की पेट की बीमारियाँ, मैदे की बीमारियाँ काफ़ी हद तक कम हो जाती हैं, जो हाजमे की वजह से बनती हैं। और उसके अलावा जो हमारे प्रेग्नेंट जानवर हैं, उनको हम एहतियात करते हैं कि देखें अगर जानवर का हाजमा ठीक है, गोबर वगैरह नॉर्मल कर रहा है तो हम नहीं डालते, लेकिन अगर गोबर वगैरह सख्त कर रहा है तो हम उसको meetha soda ज़रूर डालते हैं। और जो जानवर आपके गोबर पतला करते हैं तो इसका मतलब है कि उनको हमने meetha soda नहीं डालना, उनके अंदर तजाबियत नहीं है, उनका निज़ाम निज़ाम पहले ही बहुत फास्ट है, तो meetha soda डाल के हम नुकसान करेंगे। तो उम्मीद है कि मेरे दोस्तों को ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।